रेल पलटाने की साजिश पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि यूपी में गोधरा जैसी साजिश रची गई है। EXCLUSIVE इंटरव्यू उनका देखिए जरा आप।
हमारे साथ केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जी हैं। सर, आज कानपुर में एक बड़ा हादसा होते होते टला। ऐसी और घटनाएं सामने आई हैं जहां पे साजिश के तहत रेलवे भी जांच कर रहा है, कभी बोल्डर ट्रैक पे मिल रहा है, लकड़ी का बोटा और अब एक सिलेंडर।
जब साबरमती ट्रेन की डिरेल करने की कोशिश की गई, उसके पहले भी हुआ, तो विपक्ष कह रहा था कि इस्तीफा दे रेल मंत्री। अब मैंने कहा था कि ये संजोग नहीं है, एक प्रयोग है, एक खास वर्ग के तरफ से ये प्रयोग किया जा रहा है। और ये टुकड़े टुकड़े गैंग की जुबान आज कालिंदी एक्सप्रेस में जो घटना घटी कानपुर के पास, क्या वहां पेट्रोल कैसे आया, माचिस कैसे आया, बारूद कैसे आया, सिलेंडर कैसे आया, ये तो ड्राइवर को धन्यवाद दूंगा जो अपने बुद्धिमत्ता से हादसा होने से बचा लिया, नहीं तो गाड़ी को तो पलटाने की कोशिश की गई थी। गाड़ी को दूसरा गोधरा बनाने का था, आग लगाने का। ये छोटी घटना नहीं है। और कांग्रेस की जुबान, राहुल गांधी की जुबान अभी तक बंद है। मैं तो कहता हूं कि ये सोची समझी रणनीति के तहत कहीं मोदी जी को बदल, की सरकार को, की अर्थव्यवस्था को अस्त व्यस्त करने के लिए कहीं कांग्रेस का कोई टूल किट तो नहीं काम कर रहा राहुल गांधी का।
आपने राहुल गांधी का जिक्र किया, राहुल गांधी इससे पहले लोको पायलट से भी मिले, रेलवे ट्रैक्स पे भी गए, ट्रैकमैन से भी मिले थे।
मैं तो वही कह रहा हूं कि ये राहुल गांधी का टूल किट तो काम नहीं कर रहा, क्योंकि उनकी जुबान नहीं खुल रही है। और ये तो ऐसा काम हो रहा है जो आजादी के समय हम क्रांतिकारी जो हमारे पूर्वज थे वो अंग्रेज के समय करते थे, अभी तो देशवासियों की मृत्यु होती। ये मोदी जी को गाली देते देते अब ट्रेन दुर्घटना भी टूल किट करवा रहा है। इसकी जांच होगी तो सारे पता चलेंगे। और राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी, अखिलेश यादव की जुबान बंद क्यों?
सर, राहुल गांधी जो है वो अमेरिका गए, उन्होंने कई बयान भी दिए, चीन की तारीफ की, आरएसएस पे भी बोला, प्रधानमंत्री मोदी के लिए कहा कि चुनाव के बाद अब उनसे डर लगना बंद हो गया है लोगों को।
राहुल गांधी जी, अब पाकिस्तान को किसी ब्रांड एम्बेसडर की जरूरत नहीं है, ब्रांडिंग करने की जरूरत नहीं है। चाइना को तो बिल्कुल नहीं करनी है ब्रांडिंग। अब तो उसके ब्रांड एम्बेसडर राहुल गांधी हो गए। आखिर हों क्यों नहीं? उनके एनजीओ, उनके पैसे, उनके एग्रीमेंट, डोकलाम में हुई दुर्घटना के समय वीडियो वायरल होना, दुर्भाग्य है इस देश का। देश का एलओपी जाके भारत के बाहर भारत को गाली दे। अटल बिहारी वाजपेयी भी थे एलओपी, वो भारत के बाहर जब जाते थे तो कहते थे मैं देश का प्रतिनिधित्व करने आया हूं, एक देश एक नेता है। आज दुर्भाग्य है आज चाइना की तारीफ कर रहे हैं। भारत की तारीफ करने में भारत की निंदा, जबकि आप देखें डिफेंस में एक लाख करोड़ से अधिक का एक्सपोर्ट हुआ, कुछ इंपोर्ट हमने बंद किया, वही नहीं आईएमएफ ने भारत की तारीफ की है कि ये साढ़े सात परसेंट का ग्रोथ आगे बढ़ेगा। वही नहीं, इनके समय में सोशल सर्विस सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में केवल 19 लाख करोड़ का एक्सपोर्ट था, अभी लगभग 75 लाख करोड़ से ऊपर का है। ये आखिर मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है तो क्या हो रहा है? पंद्रह करोड़, पच्चीस करोड़ गरीबों को नरेंद्र मोदी जी ने गरीबी रेखा से ऊपर उठाया। अगर एलओपी तो नहीं कर सकता है कि बाहर जाके भारत को गाड़ी, ये कोई देश का दुश्मन ही कर सकता है। इसलिए राहुल गांधी एलओपी लायक नहीं है, इन पर तो देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए।
सर, आखिरी सवाल, उन्होंने देवता की भी परिभाषा बताई है कि देवता कौन होता है, कैसा होता है।
अब इनके नए अवतार आए हैं, दूसरों की जाति पूछ रहे हैं, अपना जाति नहीं बताते, धर्म नहीं बताते, अपने दादाजी के मजार पर प्रयागराज में नहीं जाते, और जो अपने दादाजी का सम्मान नहीं करता वो देश का क्या सम्मान करेगा। और ये सनातन हिंदू का, सनातन धर्म का अपमान न करें, व्याख्या न करें। हमारे गांव की कहावत है, नाचने न आवे तो आंगन में टेढ़। अगर ज्ञान नहीं है तो भारत के सनातन को अगर हिम्मत है जरा मोहम्मद साहेब पर भी कुछ टेढ़ा मेढ़ा बोल देना कि उनकी नाक टेढ़ थी, गर्दन टेढ़ थी, उनमें ये खराबी थी, क्यों तो वो तो वोट बैंक है, इनके टूल किट है। ये अभी बहुत समय लगेगा, एलओपी का दर्जा तो जरूर मिल गया, पता नहीं किस अहंकार में है। तीसरी बार इनके नेतृत्व में चुनाव हुआ, तीसरी बार में निन्यानवे पर आए हैं, तब ये दूसरे का नकल कर रहे हैं, ऐसे चलते हैं। अपने कैसे चलते हैं? अपने एरोगेंसी दिखता है, एरोगेंट की तरह चलते हैं। अगर ये तीसरी बार में सरकार बना लेते तब तो लोगों को अपने दादी की तरह बंद कर दिए होते। ये एरोगेंसी भारत नहीं बर्दाश्त करेगी।
ये थे केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जी, जिनका कहना है कि कानपुर जो हादसा टलते टलते रह गया वो एक गोधरा जैसे हादसे में बदल सकता था और ये एक टूल किट का हिस्सा है। कैमरा पर्सन प्रमोद के साथ अनामिका गौड़।